जिंदगी कुछ साल के लिए लीज पर मिली है, जिंदगी कुछ साल के लिए लीज पर मिली है। रजिस्ट्री के चक्कर में ना पड़े, मस्त रहे, स्वस्थ रहे। मैं विवेक पथरिया आपका PVS LEARNING में तहे दिल से स्वागत करता हूं। हमने Exercise 1.3 का फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया है एनसीईआरटी का पेज नंबर 14 पर। आज हम करने वाले क्वेश्चन नंबर 2। तो मैंने क्या किया, क्वेश्चन के साथ इसका सॉल्यूशन भी लिख लिया ताकि इसको मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर सकूं। ठीक है, तो ध्यान से देखना, पहले क्वेश्चन को देखो। You know that one upon seven equal to zero, one four two eight five seven के ऊपर बार है। अभी हर चीज समझाऊंगा। Can you predict what the decimal, predict मतलब आप क्या ये अनुमान लगा सकते हैं, सोच सकते हैं। What the decimal expansion of two upon seven, three upon seven, four upon seven, five upon seven, six upon seven are without actually doing the long division, if so how. तो करते वन अपॉन सेवन हमें दे रखा है zero point one four two eight five seven, ये वैल्यू हमें गिवन है। क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं क्या? ध्यान रखना, कभी भी एक एग्जांपल ध्यान रखना, अगर 0.2 के ऊपर बार है इसका मतलब होता है zero point two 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 repeating number. क्या होता है इसका मतलब? रिपीटिंग नंबर, उसको बोलते हैं बार। और बार है ना, ये बार है, इसको बोलते हैं बार। बार वो वाला मत समझ लेना तुम, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा zero point one four two eight five seven, one four two eight five seven, ये रिपीटिंग नंबर है, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग नंबर है, ठीक है। चलो तो हाँ, अब ध्यान से देखेंगे, सॉरी नॉन टर्मिनेटिंग नहीं, रिपीटिंग नंबर है। फाइंड द वैल्यूज ऑफ, हमें वैल्यू निकालनी है two upon seven, three upon seven, four upon seven, five upon seven, six upon seven. अब एक चीज ध्यान से देखना, हमें तो वैल्यू गिवन है वन अपॉन सेवन की, लेकिन यहाँ पर तो ऊपर सब जगह क्या दे रखा है न्यूमरेटर में 2 3 4 5 6। तो क्या इसको ऐसे लिखा जा सकता है क्या, two into one upon seven? कोई फर्क थोड़ी पड़ रहा है। Three upon seven, four one upon seven, five one upon seven, six one upon seven. ऐसा इसलिए लिखा है क्योंकि वन अपॉन सेवन की वैल्यू हमें गिवन है, इसलिए। तो हम क्या करेंगे, इसको अलग से लिखा है ना, तो वन अपॉन सेवन की जगह हम क्या करेंगे, ये वैल्यू चिपका देंगे यहाँ पर zero point one four two eight seven. सब जगह यही करेंगे, जहां जहां पे one seven, one upon seven है उसको वन अपॉन सेवन लिख देंगे, वन अपॉन सेवन की वैल्यू पुट कर देंगे। फिर उसके बाद हमने क्या किया, two into zero point one four two eight seven multiply करेंगे तो आएगा हमारा zero point two eight five seven one four, ठीक है ना।
और रिपीटिंग नंबर है ये भी। Three into zero point one four two eight five seven को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा zero point four two eight five seven one. Four into zero point one four two eight seven को, अ, टू एट फाइव सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा zero point five seven one four two eight, ठीक है। और five into zero point one four two eight seven को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा zero point seven one four two eight five. और six into zero point one four two eight five seven को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा हमारा zero point eight five seven one four two, ठीक है। अब हमें तो भैया इसको भी ऐसे लिखना है क्योंकि वो रिपीटिंग नंबर है, तो क्या करेंगे, इसको रिपीटिंग नंबर को यहाँ से दो दो हटाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इन सबके ऊपर बार लगा देंगे और यही हमारा फाइनल आंसर होगा, हमारा कंक्लूजन होगा। तो सेकंड क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हम बढ़ेंगे थर्ड क्वेश्चन की तरफ। पहले हम इस, एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन नंबर थ्री एनसीईआरटी का Exercise 1.3 का। तो 0.6 के ऊपर बार दे रखा है और 0.477 के ऊपर बार है, ध्यान रखना 7 के ऊपर है, 47 पर नहीं है। 47 दो दो जिप्सी गाड़ी। इधर देखो ध्यान से, इसका सॉल्यूशन 0.6। तो लेट क्या कह रहा है हमें, express the following in the form P upon Q, write P and Q are integer and Q not equal to 0। मतलब हमें इनको P अपॉन Q में लाना है, तो कैसे लेकर आएँगे, कल मैंने आपको एक ट्रिक भी बताई थी, वैसा का वैसे ही क्वेश्चन ही है। तो x इक्वल टू 0.6, ठीक है ना, बार। अब इसको क्या लिखा जा सकता है, 0.666, ठीक है ना, रिपीटिंग नंबर है ये। सेकंड क्या हो जाएगा हमारा ये, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई बोथ साइड्स, दोनों तरफ, बोथ साइड्स बाय 10, दोनों तरफ 10 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा ten x equal to six point six six. Equation number 2, subtracting, subtract करेंगे, माइनस करेंगे equation number first from Equation number second. From का मतलब होता है सेकंड में से फर्स्ट को माइनस करना है। सेकंड में से फर्स्ट को माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा ten x equal to six point six six, ठीक है ना, एक और सिक्स लगा दो भली, और ये हो जाएगा एक्स, ठीक है ना, ये हो जाएगा zero point six six six. Minus करो, देखो ये तो जीरो हो जाएगा, सिक्स माइनस जीरो कितना हो जाएगा सिक्स, और टेन एक्स में से एक्स माइनस होगा तो नाइन एक्स, तो x equal to six upon nine, तो ये टू से कट रहा है टू अपॉन थ्री हमारा राइट आंसर होगा। ये तो था हमारा बेसिक। अगर हम ट्रिक से करते तो ध्यान रखना ट्रिक से कैसे किया जाता है। 0.6 के ऊपर बार है ना, एक डिजिट पर बार है, कल भी मैंने समझाया था, तो एक नाइन नीचे आ जाएगा। वापस देख लेना, ये बेसिक है और ये ट्रिक है। अगर एक डिजिट के ऊपर बार है तो एक नाइन नीचे आएगा, तो देखो कट रहा है, अ, थ्री से two upon three, answer two upon three, two upon three. ये हमारी ट्रिक है, ये हमारी ट्रिक है, ये हमारा बेसिक है और मैं आपका भैया हूं, ठीक है। तो ये हमारी ट्रिक है और ये हमारा बेसिक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, स्क्रीनशॉट बाद में दोनों का एक साथ ले लेना। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, सेम टू सेम क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, 0.47 के ऊपर सेवन के ऊपर बार है, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा let x equal to zero point four seven seven seven, clear है। इसको दे दो इक्वेशन नंबर फर्स्ट। फिर वही करो, वही घिसा पिटा वापस, multiply, multiply both sides by ten, ठीक है ना, वही टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कर दो ten x equal to four point seven seven यहां पर लगा देना, ठीक है ना, और ये लगा दो इक्वेशन नंबर सेकंड। क्लियर है। माइनस कर दो, subtract equation number first from equation number second. ध्यान रखना फ्रॉम का मतलब होता है सेकंड में से फर्स्ट को माइनस करेंगे, तो सेकंड इक्वेशन क्या है, ten x equal to four point seven seven seven, ठीक है, और ये हो जाएगा x equal to zero point four seven seven.
क्लियर है? अब ये क्या हो जाएगा, देखो ये तो जीरो जीरो हो जाएगा, सेवन में से फोर गए थ्री और फोर में से जीरो गए फोर, फोर पॉइंट थ्री आ रहा है। टेन एक्स में से एक्स गए तो nine x, nine x, x equal to nine X M, एक चैनल आता है ना म्यूजिक का, nine X M, four point three upon nine, ये डेसिमल हटाओ यहाँ से तो नीचे जीरो आ जाएगा, फोर्टी थ्री अपॉन नाइन्टी, ये हमारा फाइनल आंसर होगा। ठीक है, ये हमारा क्या होगा, फाइनल आंसर होगा। ये तो था बेसिक, अगर इसको भी ट्रिक से करोगे तो कैसे करोगे, देखो ध्यान से देखना, जीरो इसको भी ट्रिक से करो तो ध्यान रखना फोर्टी सेवन, मैंने कहा था ना जिसके ऊपर बार हो तो एक नाइन नीचे आता है, ठीक है, और जिस पर बार नहीं हो, जैसे फोर पर बार नहीं है तो एक जीरो नीचे आएगा, और जिस पर बार नहीं है वो माइनस बी होगा, बस। तो ये हो जाएगा फोर्टी थ्री अपॉन नाइन्टी। ये है भैया हमारी ट्रिक, ठीक है ना, और ये हमारा है बेसिक। ओके, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो। वापस समझा देता हूँ ये कि देखो अगर सेवन एक डिजिट पर बार है, सेवन पर एक नाइन नीचे आया, जिस पर बार नहीं है तो जीरो आएगा नीचे, और जिस पर बार नहीं है वो मेन डिजिट से माइनस भी होगा। ठीक है, तो फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो इसका, जल्दी से ले लो। अरे दो दो फोर्टी सेवन। देखो क्वेश्चन नंबर वन, टू और थ्री हमने कर लिया है, फोर आप ट्राई करना, सेम टू सेम है, ठीक है ना, वन आंसर आएगा। और फाइव और सिक्स करना है तो करो, वरना मत करना, कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है ना एग्जाम में कभी देखने को मिले है। सेवन क्वेश्चन है हमारा, जो क्या पूछ रहा है, ये वन मार्क्स का आ सकता है एग्जाम में। Write three number whose decimal expansion are non terminating and non recurring. तो याद करो मैंने आपको तीन वे-, पांच वैल्यू बताई थी, root two, root three, root five, root six और रूट सेवन, ठीक है ना। तो ये थ्री पूछ रहा है, तो आप यहाँ पर लिख लो three numbers, three numbers decimal expansion are non terminating. ये जो लाइन लिखी हुई वही लिख रहा हूं, नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग। तो किसी को याद है क्या वो वैल्यू या भूल गए? मैंने बताई थी आपको रूट टू, रूट थ्री और रूट फाइव, ठीक है ना। ज़्यादा भी ले सकते हैं लेकिन हमें तो क्या तीन ही पूछ रहा है, तो तीनों की वैल्यू क्या होगी one point four one four two dash dash dash. यही तो पूछा है नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिकरिंग। उसके बाद सेकंड वाला है two point two three dash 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 और one point seven three two dash dash dash. तीन ही पूछ रहा है तो तीनों लिखेंगे, ठीक है। यही हमसे पूछ रहा था, नॉन टर्मिनेटिंग नंबर बताओ, तो हमने बता दिया, ठीक है ना। ध्यान रखना रूट फोर मत ले लेना क्योंकि वो तो हमारा टू बन जाएगा। तो ऐसे नंबर ही लेने हमें जो नॉन टर्मिनेटिंग नंबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो या फिर दोनों का एक साथ ले लेना। क्वेश्चन नंबर एट है हमारा, फाइंड, इसका ना सॉल्यूशन मैंने लिख दिया है आपके लिए ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो, आप फटाफट से मैं आपको इनको समझा सकूं। Find three different irrational number between the rational number, ठीक है। तो ये कह रहा है कि अगर तीन नंबर बताओ, थ्री नंबर जो किसके बीच में हो, five upon seven and nine upon eleven के बीच में हो, ठीक है ना। थ्री इरेशनल नंबर बताने हैं rational नंबर के बीच में, ठीक है ना। जो हमें दो rational नंबर दे रखे इनके बीच में बताने irrational number. Let us convert five upon seven and nine upon ten into decimal form. तो फाइव में अगर हम सेवन से डिवाइड करेंगे तो आंसर आ रहा है zero point seven one four two eight five. आप करके देख लो, यही आना है। नाइन में अगर इलेवन से डिवाइड करेंगे तो ये आ रहा है zero point eight one eight one eight one, ठीक है ना। तो हमें क्या नंबर मिल गया, दो, कौन से नंबर मिल गए हमें, इरेशनल नंबर मिल गए। सॉरी, ये तो हमने इसको डिवाइड किया था। थ्री इरेशनल नंबर बिटवीन, इसके बीच में, इसके बीच में हमें तीन ऐसे इरेशनल नंबर चाहिए। देखो मैंने ये जो तीन नंबर लिखे ना इरेशनल नंबर, अगर आप चाहो तो ये लिख लो, वरना कोई दूसरे नंबर भी लिख सकते हो, लेकिन ध्यान रखना है कि इसके बीच में ही होने चाहिए, ठीक है ना। तो देखो मैंने लिखा है zero point seven three zero, seven three double zero, seven three triple zero. एक डाउट आपका यहाँ पर ये जरूर आएगा कि सर क्या यही नंबर ले, दूसरे भी ले सकते हैं क्या? बिल्कुल ले सकते हैं, लेकिन वो नंबर इनके बीच में लाई करने चाहिए, ठीक है। सेकंड नंबर लिया है zero point seven four zero, seven four double zero, seven four triple zero, seven four non terminating, zero point seven six zero, seven six double zero, seven six triple zero and seven six non terminating. तो थ्री rational नंबर हमने यहाँ पर किया है। इरेशनल नंबर को हम क्या कर सकते हैं, क्या नहीं कर सकते, इसको पी अपॉन क्यू की फॉर्मेट में नहीं लिखा जा सकता है। तो फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो। लास्ट क्वेश्चन है एक्सरसाइज 1.3 का, क्वेश्चन नंबर नाइन।
लास्ट क्वेश्चन है हमारा, classify the following number as rational और इरेशनल नंबर। हमें ये बताना है कि ये rational नंबर है या इरेशनल नंबर है, ठीक है। तो हम कैसे बताएंगे कि ये rational है या इरेशनल है, तो पहले हम एक छोटा सा फ्लो चार्ट से इसको समझेंगे। ध्यान से देखना, आज के बाद आपके कभी डाउट नहीं रहेगा कि सर ये रिपीटिंग नंबर क्या होते हैं, rational क्या होते हैं, इरेशनल कौन से होंगे, रिकरिंग कौन से होंगे, नॉन रिकरिंग कौन से होंगे, ये क्या भला है सर, क्यों भगवान ने स्टडी बनाई, क्यों बनाई, क्यों बनाई। चलो इधर देखो, तो डेसिमल, सबसे पहली बात कि टर्मिनेटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग। टर्मिनेटिंग के अंदर, टर्मिनेटिंग का मतलब क्या होता है वो भी समझ लो। आपने एक टर्मिने-, टर्मिनेटिंग मूवी देखी है, बिल्कुल डिस, आपको बिल्कुल टर्मिनेट करना, बिल्कुल हर चीज को उसको डिस्ट्रॉय कर देना, खत्म कर देना। टर्मिनेटिंग नंबर जो कभी आगे ना बढ़े, बिल्कुल रुक जाए, जिसे पी अपॉन क्यू की फॉर्मेट में भी लिखा जा सकता है, या फिर टर्मिनेटिंग का जो भी नंबर होंगे उससे हम कहते हैं rational, ठीक है ना। जो टर्मिनेटिंग होंगे वो होंगे rational, ध्यान रखना है। जो नॉन टर्मिनेटिंग होंगे, जो कभी रुके ही नहीं, ठीक है ना, किसी की ना सुने, बस अपनी मनमानी करे, ठीक है ना। तो नॉन टर्मिनेटिंग में भी दो टाइप के होते हैं, ठीक है ना। दो टाइप के कौन कौन से होंगे, रिपीटिंग और नॉन रिपीटिंग। अगर वो नंबर रिपीटिंग है, जैसे point, अ, decimal four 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 या forty seven forty seven forty seven ऐसे, तो वो हमारे rational में आएंगे। अगर नॉन रिपीटिंग है, जैसे जीरो पॉइंट फोर सेवन सिक्स, ठीक है ना, nine eight to date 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 date, तो वो हमारे आएंगे इरेशनल नंबर में, ठीक है ना। समझ में आया सभी को, क्लियर है? ये फ्लो चार्ट से मैंने आपको समझाया, टर्मिनेटिंग rational, नॉन टर्मिनेटिंग में दो टाइप के होते हैं, रिपीटिंग rational होंगे और नॉन रिपीटिंग इरेशनल होंगे। अब आप अगर ये फ्लो चार्ट अच्छे से समझ गए होंगे, अब अपन ये पांचों क्वेश्चन करेंगे। NCERT exercise 1.3 का लास्ट क्वेश्चन है, मैंने पांचों के पांच ही करवा रहा हूं, ठीक है ना। सबसे पहले देखो रूट ट्वेंटी थ्री, अब देखो यहाँ पर रूट ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री हमारा क्या होता है, प्राइम नंबर। तो देखो इसका, इसकी वैल्यू क्या होगी, four point seven nine five eight, और ये चलता ही जाएगा। अब देखो डेसिमल के बाद देखना है, डेसिमल के बाद कोई नंबर यहाँ पर रिपीट हो रहा है क्या, नहीं हो रहा है। इसका मतलब ये तो नहीं होगा, rational तो नहीं होगा, हमारा क्या होगा, नॉन रिपीटिंग है, इसका मतलब ये कौन सा नंबर होगा, इरेशनल नंबर, क्योंकि नॉन टर्मिनेटिंग है ना, चलता ही जा रहा है, टर्मिनेटिंग तो होगा ही नहीं। नॉन टर्मिनेटिंग देखना है हमें, क्योंकि ये देखो चलता ही जा रहा है। अब ये रिपीटिंग होगा, नॉन रिपीटिंग है, तो ये नॉन रिपीटिंग है, ठीक है ना, कोई भी डिजिट रिपीट नहीं हो रही, तो ये इरेशनल नंबर होगा। यही हमें बताना है कि ये rational है या इरेशनल है। तो मैं आपको ऐसे समझा रहा हूं कि जिंदगी में कभी डाउट ही नहीं रहेंगे, तो ये हमारा क्या होगा, इरेशनल नंबर। अब आपको बताना है कि सेकंड वाला जो है रूट टू टू फाइव, ये rational है इरेशनल है। पहले तो ये बताओ कि टू टू फाइव का रूट क्या होता है, ये फिफ्टीन का होता है, फिफ्टीन का ये स्क्वायर होता है, टू टू फाइव का रूट फिफ्टीन होगा। अब ये टर्मिनेटिंग है या नॉन टर्मिनेटिंग है, पहले ये देखो, इस पर जाओ मत हो, पहले ये देखो टर्मिनेटिंग है नॉन टर्मिनेटिंग है। तो भैया ये तो टर्मिनेटिंग नंबर है, कहीं आगे भाग ही नहीं रहा है, तो ये हमारा टर्मिनेटिंग है, तो इसका मतलब ये हमारा कौन सा नंबर होगा, rational नंबर होगा। अरे सभी को क्लियर है ना, क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो थर्ड क्वेश्चन 0.3796, क्या ये नंबर नॉन टर्मिनेटिंग है? क्या ये आगे चल रहा है क्या? फिक्स नंबर है ना, क्या इसको पी अपॉन क्यू में बनाया जा सकता है? बिल्कुल बनाया जा सकता है, ये टर्मिनेटिंग नंबर है, इसका मतलब ये हमारा क्या होगा, rational नंबर होगा। ठीक है, यहाँ पर कहीं भी डॉट डॉट नहीं है ना, तो नॉन टर्मिनेटिंग तो है ही नहीं है, तो ये हमारा टर्मिनेटिंग नंबर है, rational नंबर है। अब नेक्स्ट देखते हैं, देखो इसमें आ जाओ 7.478478, ध्यान से देखना डेसिमल के बाद क्या आ रहा है, 478478, मतलब टर्मिनेटिंग तो ये है ही नहीं, क्योंकि देखो डॉट डॉट भी चल रहा है, तो ये है तो नॉन टर्मिनेटिंग है। अगर डॉट डॉट चल रहा है इसका मतलब नॉन टर्मिनेटिंग है, और नहीं चल रहा है इसका मतलब टर्मिनेटिंग है। तो इस केस में डॉट डॉट चल रहा है तो हमें इस वाला फ्लो चार्ट को देखना पड़ेगा, तो नॉन टर्मिनेटिंग है ये। अब इसमें ये देखना है कि रिपीटिंग है या नॉन रिपीटिंग है, तो भैया ये तो रिपीटिंग है, क्यों? क्योंकि देखो four seven eight, four seven eight, four seven eight, four seven eight, मतलब रिपीटिंग नंबर है, इसका मतलब ये हमारा क्या होगा, rational नंबर होगा। कितनी अच्छी तरीके से मैं आपको समझा रहा हूं एक फ्लो चार्ट के माध्यम से, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, इसको हम पी अपॉन क्यू में भी बना सकते हैं, ठीक है ना, जैसे हमने थर्ड क्वेश्चन किया था ना वैसे कर सकते हैं इनको। One point zero one zero zero one triple zero one double zero double zero one. अब बताओ यहाँ पर क्या आ रहा है, पहले तो डॉट डॉट आ रहा ना, इसका मतलब ये टर्मिनेटिंग नहीं है, नॉन टर्मिनेटिंग है। अब ये रिपीटिंग है या नॉन रिपीटिंग है? अब देखो अगर ये रिपीटिंग होता तो ऐसे चलता, जीरो है ना, zero, point zero hundred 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 hundred, तो इसको रिपीटिंग में लेते हैं, लेकिन ये इंक्रीज हो रहा है हंड्रेड वन थाउजेंड, फिर उसके बाद एक जीरो और ज़्यादा, फिर उसके बाद एक जीरो ज़्यादा, इसका मतलब ये नॉन रिपीटिंग है। नॉन रिपीटिंग है, इसका मतलब ये हमारा इरेशनल नंबर है। मैं डैम श्योर हंड्रेड परसेंट दावा कर सकता हूं कि इसके बाद आपके कभी भी terminating, non terminating, rational, irrational में कभी प्रॉब्लम नहीं रहेगी। फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आपके प्यारे प्यारे कमेंट पढ़ते हैं, जल्दी से स्क्रीनशॉट लो।
ओके, सबने स्क्रीनशॉट ले लिया। अब sir please teach also class 8। तो बच्चे मैं आपको बता दूं, स्टडी class 7 वाले बच्चों को कि बेटा थोड़ा टाइम रुक जाओ, मुझे थोड़ा टाइम दो, 9 टेंथ अपना एक बार चलना स्टार्ट हो चुका है, तो थोड़े टाइम बाद में है ना अच्छा सा एक साइंस का मैं आपके लिए, अ, एडुकेटर ढूंढ रहा हूँ। कोई अच्छा नहीं मिल, वैसे बहुत सारे teacher आ रहे हैं कि सर मैं पढ़ा दूँ या मैं पढ़ा दूँ साइंस, लेकिन जब तक कोई अच्छी क्वालिटी का नहीं आएगा तब तक उसको लेकर नहीं आएंगे इस प्लेटफॉर्म पर। तो थोड़ा वेट करो, class 6 7 8 भी बहुत जल्दी स्टार्ट करेंगे, हर चीज़ स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना। मैंने दावा किया है कि इंडिया में फ्री एजुकेशन का एक बहुत बड़ा भूचाल लेकर आएंगे। ओके चलो और आगे देखते हैं आपके कमेंट। सर आपने इंसाफ दिलाया है, बिल्कुल मैं आपका लॉयर हूं, आपको इंसाफ दिलाया मैंने। 100 लाइक हो गए, thank you so much. Sir Isha ma'am को लाओ, ये फिर से क्वेश्चन आया है, ईशा मैम को लाओ। साइंस की कोई मैम है, ईशा मैम, बच्चा लिख रहा है। बेटा मेरे को नहीं पता ये ईशा मैम कौन है, तो आप बता दो कौन है। और स्वर स्वैग से करेंगे स्वागत, ठीक है। मस्त सर आपके वीडियो का इंतजार कर रहा, thank you so much Rishu, you do, thank you so much. एक बच्चे का फिर से मैसेज आया था, मैंने टेंथ class में भी रीड किया था, एक बच्ची को रिप्लाई दे रहे, वो कह रही है बच्ची कि सर बहुत खुश है ना सभी बच्चे, क्लास 10 का exam कैंसिल हो गया, तो बच्चा रिप्लाई कर रहा है उसको, it is not good news, it is a worst all news. गजब बेइज्जती है, ठीक है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो अपना होगा 1.4 एक्सरसाइज का। मंडे टू फ्राइडे आपकी क्लासेस चलेगी, सैटरडे संडे कुछ स्पेशल है आपके लिए तो आपको बता दिया जाएगा, ठीक है। आर एस अग्रवाल भी अपन स्टार्ट कर रहे हैं, उसका कल लॉन्च कर दूंगा मैं उनको, और मंडे से अपन आर एस अग्रवाल भी स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है ना, class 9th और 10 के लिए। अभी एनसीईआरटी चल रही है ना, तो एनसीईआरटी तो चलेगी, लेकिन साथ में आर एस अग्रवाल भी स्टार्ट कर रहे हैं। बाय बाय बच्चों।